नमस्कार किसान साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Krishi Sagar नेचुरल फ़ार्मिंग के यूट्यूब चैनल Krishi Sagar में। इस वक्त मैं जो खड़ा हूँ, व्यू थोड़ा डिफरेंट इसलिए है क्योंकि अभी मैं अपने एप्पल बेर के प्लॉट में नहीं, अपने अमरूद के प्लॉट में खड़ा हूँ। जो हमें, हमने ये अपना अमरूद लगाए थे, आपको मैंने बताया था, लास्ट टाइम भी वीडियो साझा की थी, उस वाले प्लॉट में खड़ा हूँ। वैरायटी की बात करूँ तो जो ये हमारी वैरायटी है, ये Taiwan Pink गुआवा के नाम से जानी जाती है। जब हमने अपनी एप्पल बेर लगाई थी जून 2020 में, तो हमने ट्रायल के तौर पे 10 पेड़ लिए थे। उसमें से कुछ पेड़ जो हमारे चल गए थे, उनका रिज़ल्ट बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री था। उनकी हम अपनी जो एक वैरायटी सीरीज़ हमारी है वीडियो अपने फ्रूटिंग की, जो हमने ट्रायल वाले जो हमारे पौधे हैं, उनमें उनको आपको ज़रूर साझा करूँगा। ये वाली वो ट्रायल सक्सेसफुल होने के बाद मैंने ये पौधे लगाए थे। डेढ़ सौ पौधे पहले मंगवाए थे। उन ये पौधों की जो ग्रोथ है वो अभी आप देखने लायक है। दो बार मैं इसमें फ्रूटिंग ले चुका हूँ, मैं आपको बता दूँ। पौधों की उम्र की बात करूँ तो दो साल के ये पौधे हो चुके हैं और दो साल में दो बार हम फल ले चुके हैं। एक तो अभी रिसेंट में जो हमने वीडियो डाली थी वो थी सर्दियों के टाइम की, जो दिसंबर जनवरी के आसपास हमने फल इसमें से लिए थे। उसके बाद ये फिर से अभी फल आ चुके हैं इसमें जो, लेकिन इस टाइम पे हम क्या है कि ज़्यादा फ्रूट नहीं इसमें लेंगे, हटा देंगे फ्रूट जो ये नए नए आ रहे हैं, क्योंकि ये जो सीज़न होता है इसमें अमरूद का ना तो उतना अच्छा रेट मिलता है और ना अमरूद का उतना अच्छा ग्रो हो पाता है। सर्दियों वाली जो फसल थी उसमें अमरूद का साइज़ भी बहुत बड़ा था। अभी आप मेरे सामने एक पेड़ है, उसमें फलों की संख्या देख पा रहे होंगे किस तरह से लगी हुई है। और साइज़ साइज़ बेशक थोड़ा सा छोटा इसलिए दिख रहा है इस बार क्योंकि ये जो सीज़न होता है इस टाइम पे, इस टाइम पे जो है वो फल थोड़ा छोटा भी है और साथ साथ में हम बड़े बड़े जो फल हैं उनको तोड़ भी ले रहे हैं। एप्पल बेर तो डेफिनेटली एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है किसानों के लिए। अमरूद भी एक बहुत ही बेहतर ऑप्शन है। कारण इसका ये है कि अमरूद और एप्पल बेर में अगर मैं चूज़ करने के लिए बोलूँगा तो एप्पल बेर का फ़ायदा ये है कि वो बहुत ही जल्दी फ्रूटिंग देने लग जाती है। अमरूद में थोड़ा समय है क्योंकि फ्रूटिंग तो हम इसमें दो बार ले चुके हैं, लेकिन प्रति पौधा पाँच किलो या मैक्सिमम कहीं कहीं दस किलो तक हम ले पाएंगे इसमें फ्रूटिंग। ठीक है, तो फ्रूटिंग लेना बड़ी बात नहीं है। फ्रूटिंग एक कमर्शियल लेवल पे, मतलब व्यावसायिक स्तर पे अगर ले पाए तो उसको हम काउंट करें कि ये एक बागबानी का ऑप्शन है अच्छा। लेकिन इसका बेनिफिट एक और अच्छा है कि पेड़ आप देखिए, ये जो मेरे सारे पौधे हैं दस बाई दस की दूरी पे लगे हुए हैं और बीच में गैप देखिए आप, बड़े आराम से अभी भी छः फीट का गैप है और ये छः फीट का गैप लगातार रहता है। तो इस छः फीट के गैप में आप हमारी पिछली वीडियो में देखेंगे तो इसमें हमने लहसुन, प्याज और आलू की खेती हमने कर रखी थी। तो वो हमारी लगातार जैसे पारंपरिक खेती होती उसका, उसकी तरह कर रहे थे और साथ ही साथ में हमारी बागवानी तैयार हो रही थी।
डेढ़ सौ पौधे लगाए थे, डेढ़ सौ पौधों का जो रिज़ल्ट था बहुत अच्छा था और हमने आपको बताया था कि हम और भी पौधे लगाने वाले हैं अपने खेत में। उसका आ, उसका मैं आपको दिखाता हूँ कि लास्ट टाइम जो लाइनें खाली पड़ी थी उसमें हमने अभी देखिए जो खाली लाइनें थी इसमें पौधे अभी आपको दिख रहे हैं, पिछली वीडियो में नहीं दिख रहे होंगे। कारण एक ये हमने अभी रिसेंट में इनको मंगवाया है। इसमें भी दो वैरायटी हैं, एक जैपनीज़ रेड डायमंड के नाम से एक अमरूद की बहुत एक प्रजाति फेमस हो रही है, उसके हमने पौधे मंगवाए हैं और साथ ही साथ में Taiwan Pink गुआवा जो कि ऑलरेडी हमारे पास लगी हुई है वो मंगवाए थे, तो वो हमने दोनों लाइनों में लगा दिए हैं। दोनों में अगर मैं पहचान की बात करूँगा तो जो जैपनीज़ रेड डायमंड है उसके पौधे के पत्ते का साइज़ बहुत ही बड़ा है। आप देखिए बहुत ही बड़ा पत्ता है इसका। और इसी के बगल में आपको मैं Taiwan Pink गुआवा का जो, जो अभी हमने रिसेंट में पौधे लगाए हैं इसका देखिए, इसका थोड़ा छोटा दिखेगा। तो ये एक छोटा सा अंतर जो पौधे पहचानने का है इसमें वैरायटीज़ में। तो मैं ये किसानों से कहूँगा कि पारंपरिक खेती से बागबानी की तरफ अगर जब भी आपको मुड़ना है तो आप अपने यहाँ की सबसे पहले जलवायु के बारे में जानकारी ले लें, जलवायु के बारे में, फिर अपने यहाँ के मार्केट के बारे में जानकारी ले लें। और अमरूद और एप्पल बेर अगर चुनना चाहते हैं तो ये एक बेहतर ऑप्शन है। एक और अच्छी चीज़ आपको मैं दिखाता हूँ। अक्सर मैंने बात किया कि हमने अपने खेत में सेब के भी पौधे लगाए थे, जो कि वैरायटी थी अन्ना और हरमन 99। ये पौधे लगाए हुए लगभग हमें दो साल हो गए हैं, लेकिन दो साल में हमारी इनकी प्रोग्रेस हमें दिख नहीं रही थी। हाँ, एक बार के लिए तो हमने होप छोड़ दी थी कि हमारे यहाँ पे सेब कामयाब नहीं है। लोग सिर्फ बातें करते हैं कि गर्म जलवायु में भी हरमन 99 और अन्ना सेब हो सकता है, बट अभी मैं कहता हूँ कि जो हमने सोचा था वो गलत था। पेशेंस बहुत बड़ी चीज़ होती है, पेशेंस रखना चाहिए हर किसान को। पेशेंस के बिना आप बागबानी या कोई भी काम आप नहीं कर सकते। ये सेब का वो पौधा था जो कि ऐसा लग रहा था कि ये चल नहीं पाएगा, बस ये कुछ ही दिनों का मेहमान है। बट अभी इनकी जो मैं ग्रोथ की बात करूँ तो एकदम शानदार तरीके से खिल के पौधा निकला है। कितनी सारी शाखाएं, कितने हेल्दी पत्ते, और उम्मीद है कि आने वाले टाइम में इसमें मैं आपको लगे हुए फलों की भी वीडियो दिखा पाऊँगा। ऐसे मेरे पास जो अब अभी की डेट में है वो लगभग आठ पौधे हैं सेम इसी कंडीशन में, मतलब जितना हेल्दी ये पेड़ है। अमरूद के बीच में जितने भी आपको ये बड़े-बड़े पौधे दिख रहे होंगे ये हमारे सेब हैं। ये सामने वाली लाइन में जो भी बड़े पौधे दिख रहे हैं ये हमारे सेब हैं। और ये सेब हमने इस लाइन में पूरी में लगाया था, जहाँ पे हमने जैपनीज रेड डायमंड और ये लगाया था, आ, ये हरमन 99 और अन्ना, लेकिन ये सब आ, चले नहीं, मर गए थे। तो हमें लगा था कि शायद ये वाले भी मर ही जाएंगे, नहीं चल पाएंगे, बट अभी एक बहुत अच्छी ग्रोथ इनके सामने आई है। तो एक बार फिर से होप जगी है कि यहाँ हम सेब भी पैदा कर सकते हैं। उम्मीद है कि आने वाले टाइम में वो चीज़ें आपको नज़र आएंगी। एक बार फिर से मैं अपने खेत के कॉर्नर पे खड़े होकर पूरा ओवरव्यू देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये मेरा जो अमरूद वाला प्लॉट है ये आधा एकड़ से थोड़ा कम है और किस तरह से हमने इसको सजा रखा है।
हमारे यहाँ बारिश का सीज़न स्टार्ट हो गया, इसलिए हरी हरी घास भी नीचे खेत में दिख रही है। जैसे ही ये बारिश का सीज़न ख़त्म होगा, हम फिर से इसमें आलू, प्याज और लहसुन तीनों का इसमें फिर से उत्पादन करने वाले हैं। साथ ही साथ में हमारी बागबानी ये चलती रहेगी। अमरूद से अब एक छोटी सी इनकम आनी स्टार्ट हो गई है। आज हमारे पास एक छोटे से व्यापारी आए हुए हैं जो हमारे लोकल मार्केट के व्यापारी हैं। तो इनको लगभग हम 20 से 25 किलो अमरूद पेड़ों से जो बड़े बड़े साइज़ के हैं तोड़ के दे देंगे तो ये अपना मार्केट में लेके जाएंगे। ये इनके लिए अभी हम तोड़ रहे हैं। आपको एक चीज़ और बता दूं कि अभी हम अपने यहाँ अमरूद में इनको कवरिंग नहीं कर रहे हैं अमरूद की। प्रूनिंग प्रूनिंग तो करते हैं लेकिन बहुत ही छोटे स्तर पे करते हैं, कवरिंग नहीं कर रहे हैं, इसलिए अमरूद में हमारे यहाँ पे दाग मिल जाएंगे आपको। आने वाले समय में जब थोड़ा सा पौधे और हेल्दी हो जाएंगे, जब कमर्शियल लेवल पे हम अच्छे से फ्रूटिंग लेने के लिए तैयार हो जाएंगे जाएंगे तब इनकी हम कवरिंग भी करनी स्टार्ट कर देंगे। तो साथियों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, और इसमें कुछ एडिशनल हमने नहीं किया है इसलिए एडिशनल कुछ जानकारी मैं नहीं दे पा रहा हूँ। अगर आपके फिर भी कुछ सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे आप डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। हर वक्त हम अवेलेबल हैं फ़ोन लेने के लिए। सपोज़ कहीं ऐसी जगह फंसे हैं, शायद ट्रैक्टर चल रहा हो या शोर शराबा हो या फ़ोन को कहीं रख के हम खेत में काम कर रहे हैं तो ना उठा पाएँ, अदरवाइज़ हम सभी का फ़ोन उठा रहे हैं। एप्पल बेर अमरूद से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। जो हम कर रहे हैं वो सारी बातें आपको हम एकदम खुले दिल से बता रहे हैं और फ़ोन पे भी समझा सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए तजुर्बों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद किसान साथियों।